नमस्कार प्यारे बच्चों, एफ एस इंटर कॉलेज के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं kaksha 10 ki vigyan और जिसमें पढ़ रहे हैं हम फिजिक्स, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। कल अपवर्तन क्या होता है मैं समझा चुका हूं आपके लिए। आज हम पढ़ेंगे एनसीईआरटी बुक के IntexQuation अर्थात patynehitPrshan जो पेज नंबर 194 पे लिखे हुए हैं आपके। तो ये मैंने नोट्स में लिख रखे हैं, तो नोट्स के अकॉर्डिंग पढ़ाता हूँ आपको। जो नोट्स में मैंने क्वेश्चन लिख रखे हैं, तो क्वेश्चन मैं पहला पढ़ता हूँ प्यारे बच्चों, सुनो आप लोग नोट कर लेना ये क्वेश्चन, और इसका पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वायु में गमन करती प्रकाश की एक किरण जल में तिरछी प्रवेश करती है तो ये अभिलंब की दूर हटेगी या अभिलंब की पास आएगी। ठीक है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पे दो माध्यम हैं, एक है यहाँ पे वायु है और दूसरे में क्या है, जल है। तो प्यारे बच्चों, जो प्रकाश की किरण है, ये प्रकाश की किरण वायु से, क्वेश्चन कह रहा है वायु से जल में प्रवेश करती है। ये रहा, ये, ये रहा वायु है, देखो बेटा प्रकाश की किरण वायु से क्या में जा रही है, जल में जा रही है, जल में तिरछी प्रवेश करती है। ठीक है, ये, ये रहा जल, जल में प्रवेश करती है। तो कह रहा है कि ये रहा अभिलंब। क्वेश्चन कह रहा है कि ये अभिलंब है, ये नॉर्मल, नॉर्मल क्या बोलते हैं, अभिलंब। क्वेश्चन कह रहा है कि एक प्रकाशीय किरण वायु से जल में तिरछी प्रवेश करती है, तो क्या ये प्रकाश की किरण इस अभिलंब से दूर हटेगी या पास आएगी? ठीक है, तो इसका उत्तर आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि मैं आपको समझा चुका हूं। देखो ध्यान समझो बेटा, वायु होता है विरल माध्यम, पता है ना आपको, विरल माध्यम, और जल होता है सघन माध्यम। ठीक है, तो मैंने ट्रिक्स बताई थी आपके लिए। ठीक है, मैंने बताया था मान लीजिए जो प्रकाशीय किरण है, ठीक है, जो विरल माध्यम मैंने क्या बताया था, मान लीजिए गद्दार है, विलन है, ठीक है, और सघन माध्यम को मैंने क्या ट्रिक्स बताई थी, मान लीजिए सगा है, ठीक है। तो अब ये आ रही है बेचारी, प्रकाशीय किरण बेचारी ये आ रही है गद्दार के पास से, तो ये गद्दार से आ रही है, तो बताओ सगे से मिलके जाएगी या दूर हटके जाएगी? अरे भाई जब गद्दार से मिलके आई तो परेशान हो गई होगी ना बेचारी, तो फिर सगे से मिलके ही जाएगी नॉर्मल से। आगे बात समझ में? तो प्रकाश की किरण जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है तो नॉर्मल की तरफ मुड़ के या झुक करके जाती है। ट्रिक्स याद रखिएगा, जब वो गद्दार से आएगी तो अपने सगे से मिलके जाएगी, सगे की ओर झुक करके जाएगी, ठीक है ना, दूर नहीं हटेगी, झुक करके जाएगी। तो प्रकाश की किरण जब जल में प्रवेश करती है तो अभिलंब की ओर मुड़ के प्रवेश करती है, अभिलंब की ओर झुक के प्रवेश करती है। ठीक है, तो ये मैंने आंसर बता दिया जो मैंने बताया, आप नोट कर लेना, और इसका पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो आपके दो तीन क्वेश्चन हैं इसमें IntexQuation में, ठीक है, तो मैं आपको करा ही देता हूँ सारे क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, थोड़ी सी देर लगेगी।
प्रकाश वायु से एक दशमलव पाँच अपवर्तनांक वाले कांच में प्रवेश करता है, ठीक है। प्रकाश जो है वो वायु से किसमें एंट्री कर रहा है? कांच में। तो कांच का अपवर्तनांक कितना रखा है? एक दशमलव पाँच कांच का अपवर्तनांक दे रखा है बेटा, ठीक है। इसमें प्रवेश करता है तो कांच में प्रकाश की चाल कितनी है? तो v equal to find out करना है, और c equal to होता है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, ये तो हम जानते ही हैं, ठीक है। तो हमने एक फॉर्मूला बताया आपके लिए, n equal to क्या होता है? c upon we. ये फॉर्मूला फिट कर देंगे तो n की वैल्यू यहाँ पे कितनी है? एक दशमलव पाँच इक्वल टू सी की वैल्यू कितनी है? तीन गुणे दस की घात आठ, ठीक है प्यारे बच्चों, अपॉन बी। बी की वैल्यू तो निकालनी है, ठीक है, कैलकुलेशन कर लो। तो बी इक्वल टू क्या आ जाएगा? थ्री मल्टीप्लाई वन दस की पावर आठ अपॉन वन पॉइंट फाइव, ठीक है, कैंसिल यहाँ काट देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा दो, तो उत्तर कितना आएगा? बी इक्वल टू दो गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। ये रहा इसका आंसर, ठीक है प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। लास्ट क्वेश्चन बचा है, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है ये आपका उसका IntextQuation का। देखो आपको केरोसिन, तारपीन का तेल और जल दिए गए हैं। क्या दिया गया है बेटा? देखो केरोसिन का तेल, केरोसिन, केरोसिन दिया गया है। केरोसिन मतलब मिट्टी का तेल होता है, ठीक है। और क्या दिया गया है आपको? तारपीन का तेल, तारपीन का तेल दिया गया है। और, और आपको दिया गया है जल, और जल दिया गया है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि इन सब में से प्रकाश की चाल सबसे अधिक किसमें होगी, ठीक है, प्रकाश की चाल सबसे अधिक किसमें होगी। तो हम सबसे पहले इनका अपवर्तनांक देखते हैं प्यारे बच्चों। जो केरोसिन होता है इसका जो अपवर्तनांक होता है वो होता है एक दशमलव चार चार, ठीक है। और जो तारपीन का जो अपवर्तनांक होता है वो होता है एक दशमलव चार सात, ठीक है प्यारे बच्चों। और जो जल का अपवर्तनांक होता है वो होता है एन इक्वल टू लिख देते हैं, जो यहाँ पे जल का अपवर्तनांक होता है वो होता है कितना होता है? एक दशमलव तीन तीन, ठीक है प्यारे बच्चों। तो मैं आपको बता दूं, देखो जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा होगा वो क्या होगा? सघन माध्यम होगा, ठीक है। तो देखो इस अगर हम तीनों में कंपेयरिंग करें तो सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक किसका है यहाँ पर? इसका है, तो ये कैसा हो गया? सघन हो गया, ठीक। अब बच्चे ये दोनों, इन दोनों में से सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक किसका है? इसका है, तो ये कैसा हो गया? सघन हो गया। अब हम तीनों को देखें तो सबसे अपवर्तनांक किसका कम है? इसका, तो ये क्या हो गया? विरल हो गया। तो प्रकाश की किरण सबसे ज़्यादा किसमें होती है? विरल माध्यम में होती है, है ना। तो विरल माध्यम में मतलब जिसमें प्रकाश स्लो चले वो होता है सघन माध्यम, और जिसमें प्रकाश स्पीड से चले, तेज से चले, वो होता है विरल माध्यम। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि इन तीनों में से प्रकाश सबसे तेज किसमें चलेगा या प्रकाश चाल सबसे अधिक किसमें होगी। तो यहाँ पे जल में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होगी इन तीनों में देखते हुए, क्योंकि ये विरल माध्यम होता है प्यारे बच्चों, ठीक है। जिसका अपवर्तनांक सबसे कम होता है वो विरल माध्यम होता है, जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा होता है वो सघन माध्यम होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, हीरे का अपवर्तनांक, क्वेश्चन नोट कर लेना आप लोग, पीडीएफ में मिल जाएगा, चाहे तो मैं बोल रहा हूँ नोट करते रहो। हीरे का अपवर्तनांक दो दशमलव, हीरे का जो अपवर्तनांक है प्यारे बच्चों वो है दो दशमलव चार दो है। हीरे का अपवर्तनांक कितना है? तो इस कथन का क्या अभिप्राय है, इस कथन का क्या मतलब है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये है बेटा कि जो हीरे में प्रकाश, मतलब इसका मतलब ये है कि जो प्रकाश की चाल होगी वो वायु में प्रकाश की चाल और हीरे के अंदर प्रकाश की चाल का जो अनुपात है वो दो दशमलव चार दो है, ये इसका मतलब है, ठीक है ना। तो इसका आंसर जो है आपको लिखित रूप में पीडीएफ में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लेना। अगला टॉपिक होगा लेंस, तो पढ़ाएंगे हम अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। और बताइए वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे हमारा और आपका अपने स्कूल का नाम सब में फैल जाए। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।